हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community के यूट्यूब चैनल में लैंग्वेज मंत्रा के साथ में फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ने वाले हैं विकारी शब्द में चौथा विकारी शब्द। इससे पहले आपने संज्ञा पढ़ ली, सर्वनाम पढ़ लिया, विशेषण पढ़ लिया, ठीक है। और आज हम पढ़ने वाले हैं क्रिया को, यानी कि किसी भी कार्य का करना या होना पाया जाए तो उसे कही जाती है क्रिया। क्रिया से संबंधित प्रश्न आपको कर्म के आधार पर और रचना या प्रयोग के आधार पर से जरूर पूछे जाते हैं। यानी कि यह एक ऐसा पक्ष है जिसमें भी विकार उत्पन्न होते हैं। क्यों विकार उत्पन्न होते हैं? अगर लड़का पुल्लिंग है तो जाता कहते हैं और लड़की स्त्रीलिंग है तो जाति कहा जाता है। अगर यही वचन के अनुसार है तो एक वचन में जाता जाती है तो बहुवचन में जाते कहलाता है। इसलिए किसी भी कार्य का करना या होना पाया जाए उसे क्रिया कही जाती है। दूसरी बात, इस क्रिया का एक मूल रूप होता है जिसे धातु शब्द कहा जाता है, ठीक है। किसी भी क्रिया के मूल स्वरूप को धातु शब्द कहा जाता है। ये धातु शब्द तीन रूप के होते हैं। आप देखेंगे तो ये धातु शब्द तीन रूप के होते हैं। एक अपने मूल या सामान्य अवस्था में होता है, एक इसका साधारण सा रूप होता है और एक होता है इसका प्रयोग और प्रचलन, ठीक है। दूसरी बात, अगर वह मूल रूप में है, जैसे कि जा, खा, कह कह रहा है, तो ये अपने धातु जो है वह अपने मूल रूप में पाया जाता है, यानी कि अपने धातु का मूल रूप है जो देखने को मिलता है। ये धातु एकाक्षरी भी हैं, जैसे कि जा, खा, ठीक है। दो अक्षर के भी हैं, जैसे कि कह कह रहा है, इसी प्रकार वध कह रहा है, उठ कह रहा है, बोल कह रहा है, ठीक है ना, लिख कह रहा है। तो एकाक्षरी और द्विअक्षरी भी धातु पाए जाते हैं, ठीक है। इसका साधारण रूप अगर हम इसमें प्रत्यय जोड़ देते हैं तो हमारे लिए जाता बनता है, इसी प्रकार हमारे लिए खाता बनता है, इसी प्रकार ना जोड़ दिया तो कहना बन जाता है, और वध का संस्कृत से बोल हो जाता है, तब हमारे लिए यह बोलना बन जाता है। लेकिन यही जब हम प्रयोग करने लगते हैं तो प्रचलन के अनुसार, प्रयोग व प्रचलन के अनुसार, आवश्यकता के अनुसार चीजें बदल जाती है। जैसे कि अगर हम वर्तमान काल कहें तो जाता हो जाता है, भूतकाल में गया हो जाता है और भविष्य काल में जाऊंगा हो जाता है। उसी प्रकार अगर हम चल धातु की बात करते हैं तो चलता, चलते, चलती, चलूं, चलेंगे, चलो, ऐसा शब्द से उसका प्रयोग जो है वो होता है, ठीक है। और इस आधार पर हम और देखते हैं कि ये जो धातु शब्द होते हैं वो किस प्रकार के धातुओं में प्रयोग होते हैं। तो एक होती है हमारे लिए सामान्य धातु, ठीक है, एक होती है हमारी सामान्य धातु जिसका प्रयोग यदि किया जाता है तो उसमें हम ना प्रत्यय जोड़ देते हैं तो हमारे लिए जाना, खाना, उठना, बैठना, ये सारे शब्द जो बनते हैं, ठीक है। एक होता है हमारे लिए आपका व्युत्पन्न।
व्युत्पन्न का मतलब क्या होता है? जब हम उसकी उत्पत्ति किसके आधार पर करते हैं? प्रयोग के आधार पर करते हैं। और इस आधार पर देखा जाए तो हम पी से जो धातु है उसमें हम पिलाना कहते हैं, खा से खिलाना कहते हैं, चल से चलाना कहते हैं, मतलब हम उसकी उत्पत्ति जो है वो करते हैं। एक होती है हम नाम को धारण करते हैं, इसलिए हमारे लिए नाम धातु हो जाता है। जैसे कि अगर देखा जाए तो हम साठ कहते हैं तो साठ से हो जाती है हमारे लिए सठियाना, ठीक है। इसी प्रकार का आपको एग्जाम्पल के तौर पर बात से हो जाती है बतियाना। इसके अतिरिक्त अगर हम देखें तो एक सम्मिश्रित धातु होती है। सम्मिश्रण का मतलब होता है सम्मिश्रित धातु, जहां पर दो धातुओं को मिला दिया जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में हमारे पास जो सम्मिश्रित धातु है उसमें यौगिक धातु बनती है, यानी कि हमारे लिए उठ बैठा चल दिया कहता है, ठीक है। इसी प्रकार काम करना कहते हैं, ठीक है, हाथ लगना कहते हैं। तो जहां धातुओं को हम क्या कर देते हैं, मिश्रित कर देते हैं, तो यौगिक धातु का निर्माण होता है। इसके अलावा देखा जाए तो हमारे लिए यहाँ पर एक होती है अनुकरणकर्ता, ठीक है। हम क्या करते हैं, अनुकरण करते हैं, इसलिए भिन्न भिन्न शब्द से भिन्न भिन्नाना बन जाता है। और इन्हीं सभी के आधार पर हमारे लिए जब मूल धातु के प्रयोग होते हैं तो किसी भी कार्य का करना या होना पाया जाए तब उसे कही जाती है क्रिया। क्रिया के मूल स्वरूप को कहते हैं धातु शब्द। ये धातु शब्द जो अपने मूल रूप में होता है आवश्यकता के अनुसार परिवर्तित हो जाते हैं, इसलिए क्रिया को एक विकारी शब्द कहा जाता है। यह विकार किसके अनुसार उत्पन्न होता है? क्रिया में विकार वचन के अनुसार, इसी प्रकार लिंग के अनुसार, इवन पुरुष के अनुसार, ठीक है, और हमारे लिए आपके वचन के अनुसार इसमें परिवर्तन देखने को मिलते हैं। दूसरी बात, इस क्रिया का एक जो धातु रूप होता है, ये धातु रूप जो होते हैं अपनी तीन अवस्था में होती है। एक तो मूल अवस्था में, जिसको एक साधारण सा रूप प्रत्यय लगाकर बना दिया जाता है, तो प्रयोग और प्रचलन के अनुसार इसके अलग अलग पक्ष देखने को मिलते हैं। ये धातु शब्द कभी एकाक्षरी होते हैं तो कभी द्विअक्षरी धातु शब्द देखने को मिलते हैं। इसके अलावा देखा जाए तो किसी भी संस्कृत के मूल धातु का, जैसे कि यदि हम हिंदी में कथ कहते हैं संस्कृत में, तो हिंदी में कह बन जाता है। इसी प्रकार अगर वद कह रहे हैं तो हिंदी में यह हमारे लिए बोल बन जाता है, ठीक है। क्रीड़ से खेल बन जाता है, गम से जा बन जाता है, लिख का वही स्वरूप होता है, खद का वही स्वरूप जो है वो खा में बदल जाता है। और इस तरह जब हम सारे मूल धातुओं को एक रूप देते हैं तब हमारे लिए क्रिया के पक्षों के जन्म होता है। जब हम संज्ञा सर्वनाम विशेषण के नाम को धारण करते हैं तो नाम धातु हो जाती है। जब दो क्रियाओं को जैसे कि उठ बैठा, काम करना, खाते रहना, तो यहाँ पर मिश्रित कर देते तो सम्मिश्रित हो जाती है। इसी प्रकार सामान्य तौर पर हम जब क्रिया का प्रयोग करते हैं तो सामान्य हो जाती है और उत्पन्न हो जाता है, जहां से हमारे लिए आपकी पूर्वकालिक क्रिया बन जाती है, प्रेरणार्थक क्रिया बन जाती है। और इन्हीं सब के आधार पर क्रिया जो होती है वो कर्म के आधार पर दो प्रकार की हो जाती है। ठीक है, कर्म के आधार पर, इसी प्रकार हमारे लिए रचना या बनावट के आधार पर और इसी प्रकार काल के आधार पर क्रिया को भेद किया जाता है। ठीक है, तो कर्म के आधार पर हमारे लिए सकर्मक और अकर्मक हो जाती है, यानी कि ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव वर्ब हो जाती है। रचना के आधार पर हमारे लिए आपकी सामान्य क्रिया, संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया और अनुकरणात्मक क्रिया कह के छह प्रकार की हमारे लिए रचना के आधार पर और कर्म के आधार पर दो प्रकार की क्रिया होती है। काल चूंकि जो चल रहा है, जो बीत गया, जो होने वाला है, तो तीन प्रकार से काल के अनुसार क्रिया होती है। तो यदि प्रश्न पूछा जाए कि कर्म के आधार पर क्रिया कितनी, तो दो है। रचना या बनावट के आधार पर क्रिया छह प्रकार की है और काल के आधार पर क्रिया तीन प्रकार की होती है। इसी प्रकार विषय के आधार पर, विषय के आधार पर देखा जाए तो तीन प्रकार के वाच्य देखने को मिलते हैं। ठीक है, कर्तृ, कर्म और भाववाच्य। अब इसी से संबंधित प्रश्नों को हल करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन कहता है व्युत्पत्ति की दृष्टि से धातु कितने प्रकार की होती है? क्या पांच प्रकार की होती है, क्या दो प्रकार की होती है, सात प्रकार की होती है या एक प्रकार की होती है? आज भी मैंने आपके एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों को लिया है, तो यह जो प्रश्न है जो CG Vyapam में 2018 में लिया गया था। ठीक है, तो प्रश्न क्या कह रहा है, व्युत्पत्ति की दृष्टि से धातु कितने प्रकार की होती है? तो ध्यान रखेंगे कि व्युत्पत्ति की दृष्टि से धातु दो प्रकार की होती है। ठीक है, इस व्युत्पत्ति की दृष्टि में धातु दो प्रकार की कैसी होती है? एक तो अपने रूढ़ रूप में होती है और एक अपने यौगिक रूप में होती है। ठीक है, तो रूढ़ रूप में धातु कैसे होती है? रूढ़ का मतलब है वो धातु का मूल स्वरूप जो अपनी ही अवस्था में हो, जैसे कि जा, खा, देख, लिख, है ना। इसी प्रकार अगर हम देखते हैं दौड़ कहते हैं, इसी प्रकार बोल कहते हैं, तो ये अपने मूल रूप में होती है। ठीक है, अगर हम इसके यौगिक रूप की बात करते हैं तो जहां दो क्रियाओं को, धातुओं को मिला दिया जाता है तो यौगिक क्रिया बन जाती है। इस यौगिक क्रिया में पी से पिलाना, खा से खिलाना आपकी प्रेरणार्थक क्रिया बन जाती है। इसी प्रकार जा में कर जोड़ दिया तो जा कर, उठ में कर जोड़ दिया तो उठ कर। इसी प्रकार तात्कालिक क्रिया में ते जोड़ दिया तो जाते, खाते, उठते, बैठते बनता है। और इस यौगिक क्रिया से ही आपकी नाम धातु क्रिया बनती है, पूर्वकालिक क्रिया बनती है और प्रेरणार्थक क्रिया है जो यौगिक क्रिया के आधार पर बनती है। तो इस तरह अपने उत्पत्ति के आधार पर धातु दो प्रकार की होती है। वो धातु जो अपने रूढ़ अवस्था में होती है मैं जा रहा हूं तो जा अपने मूल रूप में है, मैं लिख रहा हूं तो लिख अपने मूल रूप में है, मैं के लिख कर बताऊंगा कहता तो लिख में एक प्रत्यय जोड़ दिया है, इसलिए वो अपने यौगिक रूप में आ जाता है। ठीक है, अब आते हैं question number two. Question number two कहता है सकर्मक क्रिया में किसकी प्रधानता होती है? क्या कर्ता की प्रधानता होती है, क्या क्रिया की प्रधानता होती है, या कर्म की प्रधानता होती है, या उनमें से कोई नहीं? ये भी CG Vyapam के द्वारा 2018 में पूछा गया आपका प्रश्न है। तो ध्यान रखेंगे कि सकर्मक क्रिया क्या होती है। इंग्लिश में आप सकर्मक क्रिया को ट्रांजिटिव वर्ब के नाम से जानते हैं। ठीक है, जैसे कि नाम से ही प्रस्तुत हो रहा है सकर्म, है ना, यानी कि किसके साथ? कर्म के साथ। ठीक है, कर्म के साथ। तो सकर्मक क्रिया यानी कि कर्म के साथ, यानी कि ये हमारे लिए किसके आधार पर क्रिया बनी? कर्म के आधार पर क्रिया बनी। सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया कर्म के आधार पर दो प्रकार की क्रिया होती है। तो सबसे पहली है आपकी सकर्मक क्रिया। तो जिस वाक्य में क्या पाया जाए? कर्म के साथ, किसकी भावना हो? कर्म की प्रधानता हो। तो जिस वाक्य में कर्म की प्रधानता हो वहां सकर्मक क्रिया होती है। जिस वाक्य में कर्म पाया जाए या उसके होने की प्रधानता हो या उसके होने की संभावना हो तो उसे सकर्मक क्रिया कही जाती है। दूसरी बात, सकर्मक क्रिया को ही दो रूप में बांटा जाता है। तो इस सकर्मक के दो भेद हैं, एक कर्मक सकर्मक है, ठीक है, और दूसरा होता है द्विकर्मक सकर्मक। ठीक है, अब एक कर्मक सकर्मक क्या होता है? जहां किसी वाक्य में एक कर्म से ही वाक्य में कर्म की पूर्णता मिल जाती है तो उसे एक कर्मक पूर्ण सकर्मक के नाम से पुकारा जाएगा। जैसे राधा गजल गाती है। अब आप कहेंगे कि कर्म क्या होता है? क्रिया के आश्रय को ही कर्म कहते हैं। अगर एग्जाम्पल कहता है राधा गजल गाती है। अब देखिए, गाना हो गई क्रिया, क्या गा रही है? गजल गा रही है। तो जहां प्रश्न कब, क्यों, कैसे, इसको लगाकर प्रश्न पूछा जाए और कर्म से संबंधित जवाब मिलते हैं तो वहां सकर्मक क्रिया यानी कि ट्रांजिटिव वर्ब होता है। ये सारी चीजें मैंने COCO की जो आप चैनल में जाएंगे या COCO के जो आप ऐप में जाएंगे वहां लैंग्वेज से रिलेटेड आपको चीजें जो है वहां प्राप्त होंगी, जिसमें पूर्ण बहुत गहराई के साथ में सारी चीजों को मैंने समझाया है। दूसरी बात, अभी आप जब वीडियो देख रहे हैं तो एक आई बटन है जहां पर एक लिंक दिया गया है, उस लिंक में जाकर भी आप इस क्रिया के टॉपिक को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। यहाँ चूंकि एमसीक्यू के माध्यम से उसको समझाने का प्रयास कर रही हूं, पर आप वहां जाकर पूरी तरह से समझ सकते हैं। तो सबसे पहली बात, सकर्मक क्रिया क्या है?
जिस वाक्य में कर्म पाया जाए या कर्म की संभावना हो, कब, क्यों, कैसे जैसा प्रश्न को लगाकर यदि प्रश्न पूछा जाए और हमें कर्म से संबंधित जवाब मिले तो वहां होती है सकर्मक क्रिया। यदि किसी वाक्य में क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़े तब वहां होती है सकर्मक क्रिया। इस सकर्मक क्रिया के दो भेद होते हैं, एक कर्मक सकर्मक यानी कि जहां पर एक कर्म के द्वारा वाक्य की पूर्णता होती है उसे एक कर्मक सकर्मक कहते हैं या पूर्ण एक कर्मक सकर्मक कहेंगे, तो सकर्मक क्रिया को पूर्ण सकर्मक के नाम से भी पुकारा जाएगा। लेकिन द्विकर्मक क्रिया क्या है? दो कर्ता वाले वाक्य जहां दो कर्म की संभावना हो उसे द्विकर्मक क्रिया कहते हैं। ठीक है, द्विकर्मक सकर्मक कहते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। निम्नलिखित क्रियाओं में से कौन सी क्रिया अनुकरणात्मक नहीं है? अब अनुकरणात्मक क्रिया होती है क्या? तो क्या झुठलाना, मिमियाना, हिनहिनाना या फड़फड़ाना, ये भी CG Vyapam के अंतर्गत 2017 में, 2016 में, 2019 में, मतलब ये प्रश्न तीन बार रिपीट हुआ है लगातार 2016, 17 और 2019 में। मतलब समझ सकते हैं कि क्रिया का टॉपिक जो है वो बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। ठीक है, तो विकारी शब्द में से अब पूछ रहा है कि अनुकरणात्मक क्रिया कौन सी नहीं है, झुठलाना, मिमियाना, हिनहिनाना या फड़फड़ाना। तो इमिटेटिव वर्ब क्या होता है? जब किसी आवाज या ध्वनि की नकल पर कोई क्रिया का शब्द बनता है तो ऐसी क्रिया जो किसी आवाज या ध्वनि की नकल पर बनता हो उसे अनुकरणात्मक क्रिया कहते हैं। ठीक है, अब अगर देखा जाए तो बकरी बार बार मे मे करके आवाज देती है, इसलिए उसकी आवाज को हमने जैसे जानवरों और पशुओं की आवाज है जो अनुकरण पर बनती है। जैसे कि अगर देखा जाए तो मक्खी भिन भिन करती है तो भिन भिनाना कहते हैं। इसी प्रकार देखते हैं घोड़ा हिन हिन की आवाज देता है तो हिन हिनाना कहते हैं। इसी प्रकार जब पंछी उड़ते हैं या कपड़ा हवा में उड़ता है तो फड़फड़ की आवाज आती है तो फड़फड़ाना कहते हैं। वैसे ही देखा जाए तो हिन हिनाना, खटखटाना, गड़गड़ाना, फटफटाना, कुड़कुड़ाना, चिड़चिड़ाना, किटकिटाना, ये सब अनुकरणात्मक क्रिया। तो पशु पक्षी की आवाज को अनुकरण के आधार पर नाम दिया गया। तो किसी आवाज या ध्वनि की नकल पर बनने वाली क्रिया को अनुकरणात्मक क्रिया यानी कि इमिटेटिव वर्ब कहते हैं। लेकिन झुठलाना कहता है, है ना, तो झूठा शब्द से इसका निर्माण हुआ है, तो झुठलाना शब्द अनुकरण शब्द नहीं है। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, कौन से वाक्य में द्विकर्मक क्रिया है? मैंने अभी बताया कि सकर्मक क्रिया के दो भेद हैं, एक कर्मक सकर्मक और द्विकर्मक सकर्मक। तो द्विकर्मक सकर्मक किस वाक्य में है? वह राम को पुस्तक देता है, वह राम को सुलाता है, मैं अभी घर नहीं जाऊंगी, ठीक है, आज तो खाना खाना ही पड़ेगा, ठीक है। तो द्विकर्मक क्रिया क्या होती है? द्विकर्मक में कितने कर्म पाए जाते हैं? दो कर्म। अगर वहां पर कर्ता भी कितने होंगे? दो होंगे, ठीक है। तो दो कर्ता वाला वाक्य या एक ऐसा वाक्य जहां दो कर्म की संभावना हो, वहां द्विकर्मक सकर्मक क्रिया होती है। शिक्षिका छात्रों को संगीत सिखाती है, तो शिक्षिका के द्वारा बच्चों को क्या सिखाया जा रहा है? संगीत सिखाया जा रहा है। और बच्चों के द्वारा क्या सीखा जा रहा है? संगीत सीखा जा रहा है। तो कौन से वाक्य में द्विकर्मक क्रिया है? वह राम को सुलाता है कह रहे हैं, तो यहाँ पर हमारे लिए आपके प्रेरणार्थक क्रिया हो जा रही है, ठीक है। मैं अभी घर नहीं जाऊंगी कहता है, तो यहाँ पर हमारे लिए आपके तात्कालिक क्रिया हो जाती है। इसी पर आज तो खाना खाना ही पड़ेगा कहता है, तो यहाँ पर हमारे लिए आपकी जो क्रिया है वह सजाती क्रिया हो जाती है। तो पुस्तक देता है, ठीक है, तो राम को पुस्तक देता है, तो यहाँ पर दो कर्ता, सर्वनामिक शब्द और संज्ञा शब्द, एक के द्वारा दूसरे को पुस्तक दिया जा रहा है तो दूसरे के द्वारा पुस्तक जो है वो लिया जा रहा है। और इस तरह जहां किसी वाक्य में दो कर्म की संभावना हो वहां द्विकर्मक क्रिया होती है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। निम्नांकित में अकर्मक क्रिया के उदाहरण का चयन कीजिए। ऑप्शन ए, कृष्ण कुमार ने गीता का पाठ किया। ऑप्शन बी, उसने भरपेट भोजन किया। ऑप्शन सी, पेड़ के नीचे बालक रो रहा था। और ऑप्शन डी, उसने कुत्ते को लाठी से मारा। अब आप कहेंगे कि अकर्मक क्रिया क्या है? नाम से ही प्रस्तुत हो रहा है अकर्म, यानी कि क्या नहीं है यहाँ? कर्म नहीं है। तो जिस वाक्य में कर्म नहीं पाया जाए, जिस वाक्य में कर्म नहीं पाया जाए या जहां कर्म के होने की संभावना ना हो, यदि कब, क्यों, कैसे ऐसे प्रश्नवाचक शब्द को लगाकर प्रश्न पूछा जाए और कर्म नहीं बल्कि कर्ता से संबंधित जवाब मिले, तो जहां कर्म से संबंधित जवाब मिलेगा वहां सकर्मक क्रिया होगी, और जहां कर्ता से संबंधित जवाब मिलेगा तो कर्ता प्रधान वाक्य को अकर्मक क्रिया कहते हैं, ठीक है। दूसरी बात, जो हमारे लिए सकर्मक क्रिया थी, जो क्या थी सकर्मक क्रिया क्या थी? कर्म प्रधान वाक्य थी, ठीक है ना। सकर्मक क्रिया क्या थी? कर्म प्रधान वाक्य होते हैं। और आपकी जो अकर्मक क्रिया है वह क्या हो जाती है? कर्ता प्रधान हो जाते हैं। तो जिस वाक्य में कर्त नहीं, कर्म नहीं पाया जाता उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं, ठीक है। इस अकर्मक क्रिया के भी अगर देखा जाए तो सकर्मक की तरह अकर्मक के भी भेद होते हैं। पूर्ण अकर्मक और पूर्ण सकर्मक होता है, वैसे ही अपूर्ण अकर्मक और अपूर्ण सकर्मक होते हैं। ये सारी चीजें मैंने बेटा वीडियोस में बताई हैं, लेक्चर वीडियो में, आप वहां जाकर उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो अकर्मक क्रिया से संबंधित प्रश्न पूछ रहा है, तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा? कृष्ण कुमार ने गीता का पाठ कराया। अब पाठ कराया, कर्म मिल रहा है किसका? गीता का, इसे सकर्मक क्रिया हो गई।
पेड़ के नीचे बालक रो रहा है, रो रहा है कौन? बालक रो रहा है, यहाँ भी कर्म की प्राप्ति हो रही है। उसने कुत्ते को लाठी से मारा, मारना क्रिया है, किससे मारा? लाठी से मारा। तो तीन एग्जाम्पल में कर्म दिखाई दे रहे हैं। लेकिन भोजन किया कहते हैं, है ना, तो भरपेट अगर कहता है तो यह कर्म नहीं है, इसलिए उसने भोज भरपेट भोजन किया कहते हैं, तो ये ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर बनेगा। ठीक है, चलिए अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है दो या दो से अधिक धातुओं से बनी हुई और नया अर्थ देने वाली क्रिया को क्या कहते हैं? क्या इसे सकर्मक क्रिया कहते हैं, क्या अकर्मक क्रिया कहते हैं, कि संयुक्त क्रिया कहते हैं, कि सामान्य क्रिया कहते हैं? सबसे पहली बात आप लोगों ने ये जान लिया कि सकर्मक और अकर्मक क्रिया जो है वो कर्म के आधार पर दो प्रकार की क्रिया है, जहां सकर्मक को हम ट्रांजिटिव वर्ब और अकर्मक को इनट्रांजिटिव वर्ब के नाम से जानते हैं। और जहां कर्म पाया जाए वहां सकर्मक क्रिया होती है, जहां कर्म नहीं पाया जाए उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। तो सामान्य क्रिया क्या होती है? जहां सामान्य तौर पर किसी भी वाक्य में एक कार्य का होना पाया जाए, अब वह वाक्य सकर्मक वाला भी हो सकता है और अकर्मक वाला भी। मैं गाता हूँ, मैं गीत गाता हूँ, तो क्रिया गाना जो है वो पाया जा रहा है, तो ऐसी क्रिया सामान्य क्रिया कहलाती है। लेकिन दो या दो से अधिक धातुओं को अगर मिला दिया जाए तो ऐसी क्रिया संयुक्त क्रिया कहलाती है, जिसकी वजह से वाक्य में एक नया अर्थ जो है वो प्रस्तुत होने लगता है। यह संयुक्त क्रिया अगर देखी जाए तो यहाँ दो या दो से अधिक क्रिया बनती है। इसी संयुक्त क्रिया का एक और नाम है, इसे हम यौगिक क्रिया के भी नाम से पुकारते हैं। ऐसी सिचुएशन में हम कभी दो या तीन धातुओं को मिलाते हैं। अगर कहता है जैसे कि चल दिया, ठीक है, इसी प्रकार कहता है उठ बैठा, ठीक है, तो दो मूल धातु शब्द को लेकर अगर हम इसे रूप देते हैं तो वहां हमारे लिए संयुक्त क्रिया या यौगिक क्रिया होती है। यौगिक क्रिया को हम क्रिएट करते हैं, कभी दो धातुओं को मिला देते हैं, कभी तीन धातु, आया करता था, अब यहाँ दो धातु है, उसी प्रकार कभी-कभी तीन धातु शब्द को मिलाकर भी हमारे लिए आपकी यौगिक क्रिया का निर्माण होता है। दूसरी बात अगर हम देखें तो कुछ विशेष अर्थ देने वाली आपकी यौगिक क्रिया होती है, तो विशेष अर्थ देने वाली क्रिया को रंजक क्रिया के नाम से पुकारते हैं। जब हम संयुक्त क्रिया का निर्माण कर रहे होते हैं तो जो क्रिया पहले प्रयोग होती है उसे हम प्रधान या मुख्य क्रिया यानी कि मेन वर्ब कहते हैं, और जो क्रिया बाद में आती है उसे हम हेल्पिंग या ऑक्सिलरी वर्ब यानी कि सहायक क्रिया के नाम से पुकारते हैं। ठीक है, अब इस तरह देखा जाए और अगर कहता है कि मैं जिंदगी का साथ निभाता चला गया, तो चला गया में चला जो है वो मुख्य क्रिया और गया जो है उसकी सहायक क्रिया होगा। तो लिया, दिया, गया, चुका, कीजिए, सका, पाया, चाहिए, है ना, ये सब हमारे लिए संयुक्त क्रिया में प्रयोग होने वाले सहायक क्रिया के तौर पर इस्तेमाल होती हैं और उसके पहले जो भी पक्ष आते हैं उसे मुख्य या प्रधान क्रिया कहते हैं। इस संयुक्त क्रिया का निर्माण हमारे द्वारा किया जाता है। कभी हम संयुक्त क्रिया का निर्माण करते हैं तो कभी वर्ड्स को रिपीटेशन करते हैं, तो कभी हमारे लिए हर प्रकार के विशेषण के शब्द के साथ में, संज्ञा शब्द की पुनरुक्ति के साथ में, तो इसके अर्थ होते हैं आरंभ बोधक होता है, अतिशयता बोधक होता है, इसी प्रकार हमारे लिए शक्यता बोधक होता है, निरंतरता बोधक होता है, ये सारे अर्थ के आधार पर होते हैं। तो प्रश्न ने क्या कहा कि दो या दो से अधिक धातुओं से बनी हुई और नया अर्थ देने वाली क्रिया को कहते हैं, तो उसे संयुक्त या यौगिक क्रिया कहते हैं। विशेष सहायक क्रियाएं जो विशेष अर्थ देती हैं उसे रंजक क्रिया कहते हैं। और इसी प्रकार पहले प्रयोग होने वाली क्रिया को मुख्य क्रिया और वाक्य में पूर्णता, शक्यता, आरंभ हर प्रकार के अर्थ को प्रस्तुत करने के लिए प्रस्तुत होती हैं तो उसे हमारे लिए सहायक क्रिया कही जाती है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? राम पत्र लिखता है, मैं बालक को जगवाता हूँ, गेहूं पिस रहा है, मदन गोपाल को हंसा रहा है। अब राम पत्र लिखता है कह रहे हैं तो कर्म पाया गया तो सकर्मक क्रिया हो गई। बालक को जगवाता हूँ तो बालक को प्रेरणा दे रहा है इसलिए प्रेरणार्थक क्रिया हो गई। मदन गोपाल को हंसा रहा है तो यहाँ पर भी हंसा रहा है, प्रेरित कर रहा है, तो हमारे लिए आपकी प्रेरणार्थक क्रिया हो गई। लेकिन गेहूं पिस रहा है कहते हैं, यह हमारे लिए अकर्मक क्रिया होती है। या हम कह सकते हैं कि एग्जाम्पल के तौर पर कह सकते हैं कि नौकर गेहूं पिसा रहा है, तब हमारे लिए आपकी वो सकर्मक क्रिया होती, ठीक है, पर गेहूं पिस रहा कहकर अकर्मक क्रिया होगी, ठीक है। अब है निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो क्रिया का भेद बताने वाला सही विकल्प हो। खाना खाते ही वह सो गया, खाना खाते ही वह सो गया, इसमें कौन सी क्रिया है? क्या पूर्वकालिक क्रिया है, संयुक्त क्रिया है, तात्कालिक क्रिया है या नाम धातु क्रिया है? ये C S P H C L 2019 में पूछा गया प्रश्न है। तो सबसे पहले आपने जान लिया आपके संयुक्त क्रिया को। अब जान जाते हैं नाम धातु क्रिया को। तो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के शब्द को लेकर बनने वाली क्रिया को हम नॉमिनेटिव वर्ब या डेमोन्स्ट्रेटिव वर्ब या नाम धातु क्रिया कहते हैं। हाथ से हथियाना, लात से लतियाना, बात से बतियाना, अपना से अपनाना। उसी प्रकार अगर देखा जाए तो हमारे लिए साठ से सठियाना, हकला से हकलाना, लंगड़ा से लंगड़ाना कहकर नाम धातु क्रिया बनती है। लेकिन पूर्वकालिक क्रिया क्या होती है?
पूर्वकालिक क्रिया, पूर्व का मतलब होता है पहले, कालिक का मतलब कर लिया गया। जहां कर्ता किसी एक कार्य को पूरा कर लेने के बाद उसी समय दूसरे कार्य को करने में सतत कार्यरत हो जाता है, तो उस कर्ता के द्वारा जो कार्य पहले पूरा किया गया है वही उस कर्ता की पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है। ठीक है, इसकी पहचान होती है किसी भी मूल धातु शब्द के साथ में के और कर लगाता है, जाके, उठ के, देख के, बैठ के, या चख कर, सोच कर, बता कर, लिख कर। ठीक है, अब इसी का एक पक्ष होता है जैसे तात्कालिक कहते हैं, इसी का एक पक्ष होता है जैसे तात्कालिक क्रिया कहते हैं। इसकी पहचान होती है कि क्रिया के मूल धातु शब्द में ते जुड़ जाता है, आते जाते, हंसते गाते, खेलते कूदते। अब अगर आप कहेंगे इसका प्रयोग कि खाना खाते ही वह सो गया, पहले उसने खाना खाया फिर वह सोया। मेरे आते ही पिताजी कार्यालय से घर पहुंच गए, मेरे जाते ही स्टेशन से गाड़ी छूट गई। ठीक है, इसी प्रकार मेरे कहते ही तुमने जवाब देना शुरू कर दिया। ठीक है, तो ऐसा शब्द जहां चार विकल्प में से उस विकल्प का चयन करना है जो क्रिया का भेद वाला सही विकल्प है। तो खाना खाते ही वह सो गया कह रहे हैं, तो पूर्वकालिक क्रिया का ही एक पक्ष है तात्कालिक क्रिया। इसकी पहचान है कि क्रिया के मूल धातु शब्द में, जैसे कि खा कह रहा है तो मूल धातु शब्द में ते जुड़ जाएगा, इसी प्रकार गा कह रहा है तो मूल धातु शब्द में ते जुड़ जाता है। यह तात्कालिक क्रिया की पहचान है। लेकिन पूर्वकालिक क्रिया की पहचान है जब वो हमारे लिए जाकर कहता है, इसी प्रकार हमारे लिए सोच कर कहता है, तो ये हमारे लिए पूर्वकालिक क्रिया की पहचान बनती है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो क्रिया का भेद वाला सही विकल्प है। वह अपना काम कर चुका होगा, वह अपना काम कर चुका होगा। क्या यह तात्कालिक क्रिया है, क्या पूर्वकालिक क्रिया है, द्विकर्मक क्रिया है कि संयुक्त क्रिया है? ये 2019 CSPHCL के क्वेश्चन में पूछा गया था पेपर में। ठीक है, तो अपना काम कर चुका होगा, यहाँ पर देखिए दो क्रियाओं को संयुक्त कर दिया गया है, तो यहाँ पर तात्कालिक क्रिया का प्रयोग नहीं है, जैसे कि मैंने अभी बताया, पूर्वकालिक का भी प्रयोग नहीं है और द्विकर्मक का भी प्रयोग नहीं है। ठीक है, तो यहाँ क्या आएगी, संयुक्त क्रिया। तो जहां पर दो क्रियाओं को जोड़ दिया जाए या दो से अधिक मूल धातुओं को जोड़ दिया जाए तो वहां संयुक्त क्रिया होती है। चुका इसकी प्रधान क्रिया हो जाएगी और होगा इसकी सहायक क्रिया हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे लिए संयुक्त क्रिया। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। फिर वही प्रश्न कह रहा है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो क्रिया के भेद वाला सही विकल्प हो। जमींदार ने हलवाहों से खेत जुतवाया। ऑप्शन ए पूर्वकालिक क्रिया है कि ऑप्शन बी नाम धातु क्रिया है, ऑप्शन सी द्विकर्मक क्रिया है या ऑप्शन डी प्रेरणार्थक क्रिया है। ये परीक्षा में पूछा गया है आपको फिर से 2019 19 में। ठीक है, अब यहाँ पर देखने वाली बात है कि पूर्वकालिक क्रिया क्या है। पूर्वकालिक क्रिया को एब्सोल्यूट वर्ब कहा जाता है, जहां कर्ता किसी एक कार्य को पूरा कर लेने के बाद उसी समय दूसरे कार्य को करने में कार्यरत हो जाता है, तो उस कर्ता के द्वारा जो कार्य पहले पूरा कर लिया गया वही उस कर्ता की पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है। दूसरी बात कि नाम धातु क्रिया, जहां पर कर्ता नहीं बल्कि किसी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण के शब्द को हम क्रिया का रूप देते हैं तो वहां नाम धातु क्रिया यानी कि नॉमिनेटिव वर्ब या डेमोन्स्ट्रेटिव वर्ब होता है। दूसरी बात द्विकर्मक क्रिया, जहां दो कर्म की प्रधानता होती है, संभावना होती है, वहां द्विकर्मक होता है। तो यहाँ क्या कह रहा है, जुतवाया कह रहा है, है ना। अगर कहता है जमींदार खेत पर हल चलाता है तो कर्ता हो जाता, लेकिन यहाँ पर क्या कर रहा है, किससे उन्होंने काम करवाया, हलवाहों से, इसलिए उसने क्या दी, प्रेरणा। अब इसे हम क्या कहते हैं, इस प्रेरणार्थक क्रिया को हम क्या कहते हैं, इसे कॉजेटिव वर्ब कहा जाता है। ठीक है, तो पूर्वकालिक को एब्सोल्यूट वर्ब कहते हैं, वर्ब्स ऑलरेडी डन कहते हैं, या हम उसे एब्सोल्यूट वर्ब कहेंगे। लेकिन पूर्व प्रेरणार्थक क्रिया क्या होती है, इसे कॉजेटिव वर्ब कहते हैं। यानी कि जहां कर्ता किसी कार्य को स्वयं नहीं करता, जहां कर्ता किसी कार्य को स्वयं नहीं करता बल्कि दूसरे को कार्य करने हेतु क्या देता है, प्रेरणा देता है, प्रेरित करता है, तो वहां पर कौन सी क्रिया होती है, प्रेरणार्थक क्रिया होती है। ठीक है, एब्सोल्यूट आपका इसमें होता है आपका पॉजिटिव वर्ब। तो जहां कर्ता किसी कार्य को स्वयं ना करके किसी दूसरे को कार्य करने हेतु प्रेरणा देता है या उसे क्या करता है, प्रेरित करता है, तो ऐसी क्रिया प्रेरणार्थक क्रिया कहलाती है। इस प्रेरणार्थक क्रिया में जो कर्ता प्रेरणा देने का काम कर रहा है उस कर्ता को हम प्रेरक कर्ता कहते हैं, और जो प्रेरित हो जा रहा है, जो कार्य करने के लिए कंटिन्यू हो जा रहा है, उसे प्रेरित कर्ता कहा जाता है। अब देखने वाली बात है कि जब आप यहाँ देखेंगे तो जमींदार है हमारे लिए प्रेरक कर्ता, जिसने प्रेरणा देने का काम किया, और कौन प्रेरित हो गया, हलवाहे प्रेरित हो गए, इसलिए प्रेरक कर्ता जमींदार और हलवाहे हो गए हमारे लिए प्रेरित कर्ता। ठीक है, और इसी आधार पर देखा जाए तो ये प्रेरणार्थक क्रिया जो होती है वो दो भेद होते हैं। एक होता है हमारे लिए प्रथम प्रेरणार्थक, ठीक है, जिसमें कर्ता इन्वॉल्व होता है, ठीक है, और एक होता है हमारे लिए द्वितीय प्रेरणार्थक। ठीक है, तो जहां कर्ता इन्वॉल्व होता है उसे हम प्रथम प्रेरणार्थक कहते हैं, और जहां कर्ता किसी दूसरे अन्य के माध्यम से कार्य को कर रहे हेतु प्रेरित करता है उसे द्वितीय प्रेरणार्थक कहते हैं। अब अगर कहते हैं मूल धातु है जैसे कि लिख, मूल धातु है लिख, तो प्रथम प्रेरणार्थक में हम क्या कहते हैं, लिखाना, और द्वितीय प्रेरणार्थक में क्या कहते हैं, लिखवाना। तो इसकी पहचान क्या होती है, प्रथम प्रेरणार्थक में हम आ या आना लगाते हैं, ठीक है ना, लिखा या लिखाना, और द्वितीय प्रेरणार्थक में हम क्या कहते हैं, वा या वाना जोड़ते हैं, लिखवाना या लिखवाया। ठीक है, और इस तरह प्रेरणार्थक क्रिया होती है। तो क्वेश्चन ने क्या पूछा है कि जमींदार ने हलवाहों से खेत जुतवाया, अब देखिए, अगर कहता है मैं बच्चे को रुलाता हूँ तो प्रथम प्रेरणार्थक हो गया, क्योंकि मैं इन्वॉल्व हूँ और प्रेरित कर रहा हूँ कि बच्चा रोए, ठीक है ना। इसलिए अगर देखा जाए तो अगर कहता है कि हंसाते हो रुलाते हो हमेशा तुम सताते हो, तो यहाँ पर देखिए कि हंसा रहा है, रुला रहा है, सता रहा है, तो किसी ने मुझे प्रेरित किया, तो ये प्रथम प्रेरणार्थक हो गया, ठीक है। अगर कहता है मैं बच्चे को मोहन से रुलवाता हूँ, तो मैंने किसको कहा, मोहन को, कि किसको रुलाया, बच्चे को, वो द्वितीय प्रेरणार्थक हो जाता है, ठीक है। आ रही बात समझ में? इस प्रकार देखा जाए तो इस टेन नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आपका, कॉजेटिव वर्ब यानी कि प्रेरणार्थक क्रिया। अगला है क्वेश्चन, बच्चा रोता है वाक्य में क्रिया का क्या प्रकार है? क्या अकर्मक क्रिया है, क्या सकर्मक क्रिया है, पूर्वकालिक क्रिया है या विकर्मक है? ये 2022 में पूछा गया प्रश्न है, 2022 में पूछा गया प्रश्न है। और बच्चा रोता है कहता है, तो बच्चा रोता है कह रहे हैं, तो क्या अकर्मक, सकर्मक, पूर्वकालिक या विकर्मक? दूसरी बात कि विकर्मक नामक कोई क्रिया होती नहीं, यहाँ कर्म नहीं पाया जा रहा है, कर्ता पाया जा रहा है और पाई जा रही है क्रिया। तो जहां कर्ता और क्रिया पाया जाए उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं, ठीक है। लेकिन अगर कहता है बच्चा रोटी खाता है, बच्चा रोटी खाता है, ऐसी सिचुएशन में हमारे पास कर्ता है और हमारे पास क्रिया है, तो कर्ता और क्रिया के बीच में यदि कर्म आ जाता है तो वह सकर्मक क्रिया हो जाती है। केवल कर्ता है और क्रिया है, यहाँ मिसिंग क्या है हमारे लिए, कर्म मिसिंग है, यानी कि बच्चा रो रहा है कहते हैं तो यहाँ कर्म मिसिंग है, इसलिए यह वाक्य अकर्मक क्रिया वाला वाक्य बनता है। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। शिक्षक विद्यार्थी को गणित पढ़ाते हैं, वाक्य में क्रिया का प्रकार है, क्या यह नाम बोधक है, क्या द्विकर्मक है, पूर्वकालिक है या अकर्मक है, ठीक है। अब देखने वाली बात है कि शिक्षक विद्यार्थी को क्या पढ़ा रहा है, गणित पढ़ा रहा है। नाम बोधक को ही नाम धातु क्रिया कहते हैं। तो यहाँ पर हथियाना, लतियाना, बतियाना जैसा शब्द, राधा मुझसे बतियाने लगी, मैंने अपने पिताजी की सारी जमीन हथिया ली, बुजुर्ग अब सठियाने लगे हैं, ये ऐसा कोई प्रयोग नहीं है, इसे नाम धातु क्रिया नहीं है। पूर्वकालिक की पहचान है कि क्रिया के मूल धातु शब्द में हम यहाँ पर कर या करके जोड़ते हैं, तो जाकर, उठकर, बैठ करके, देख करके कहते हैं। अकर्मक क्रिया में केवल कर्ता और क्रिया होती है कि बच्चा खेलता है। यहाँ दो कर्ता है, शिक्षक भी हैं और विद्यार्थी भी हैं, ठीक है। शिक्षक के द्वारा विद्यार्थी को क्या पढ़ाया जाता है, गणित, और विद्यार्थी के द्वारा क्या पढ़ा जा रहा है, गणित। अब यहाँ पर गणित दो प्रकार से कर्म में पाया जा रहा है, एक तो पढ़ा रहा है और एक है जो पढ़ रहे हैं, किसको, गणित को। तो जहां दो कर्म पाया जाता है इसलिए वह क्रिया द्विकर्मक क्रिया का उदाहरण बन जाती है। अगले क्वेश्चन की ओर। <clears throat> यात्री ने दौड़कर ट्रेन पकड़ी, वाक्य में दौड़कर किस प्रकार की क्रिया है? क्या यह सकर्मक क्रिया है, क्या यह पूर्वकालिक क्रिया है, क्या नाम बोधक है कि द्विकर्मक क्रिया है? अभी मैंने थोड़ी देर पहले दो से तीन बार आपको बताया कि किसी भी क्रिया के मूल धातु शब्द में यदि कर और करके जुड़ रहा है तो वह पूर्वकालिक क्रिया की पहचान बनती है। तो यहाँ क्या कह रहा है, दौड़कर किस प्रकार की क्रिया है, तो यह हमारे लिए आपकी पूर्वकालिक क्रिया है। ठीक है, तो उसने पहले दौड़ा, उसके बाद उसने ट्रेन को पकड़ा। तो यात्री ने दौड़कर ट्रेन पकड़ी। मैं नाश्ता खाकर विद्यालय जाऊंगा, मैं कहानी पढ़कर इसका व्यू और रिव्यू आपको बताऊंगा। ठीक है, मैं सोचकर तुम्हें प्रश्न का जवाब दूंगी। ये हमारे लिए आपकी कहलाती है पूर्वकालिक क्रिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थ की दृष्टि से वाक्य में प्रयुक्त क्रिया को पहचानिए। मेरे घर से निकलते ही बरसात होने लगी, क्या ये अवकाश बोधक संयुक्त क्रिया है? क्या ये अभ्यास बोधक संयुक्त क्रिया है? क्या ये आरंभ बोधक संयुक्त क्रिया है? क्या ये इच्छा बोधक संयुक्त क्रिया है? मैंने पहले ही बताई थी कि संयुक्त क्रिया क्या होती है, जहां दो धातुओं को या दो से ज्यादा धातु शब्दों को मिलाकर उसे एक क्रिया का रूप दिया जाता है, तो उसे संयुक्त या यौगिक क्रिया कही जाती है। ऐसे सिचुएशन में हमारी संयुक्त क्रिया जो है जब विशेष अर्थ देती है तो रंजक क्रिया बन जाती है। दूसरी बात, जब इस यौगिक क्रिया का प्रयोग होता है तो पहले प्रयोग होने वाली क्रिया को हम मुख्य क्रिया और बाद में प्रयोग होने वाली क्रिया को सहायक क्रिया कहते हैं। जब इस सहायक क्रिया और मुख्य क्रिया से संयुक्त क्रिया बन रही हो तो हमारे लिए वहां पर तो कम से कम पंद्रह प्रकार के अर्थ को देने के लिए जुड़ती हैं। उन्हीं में से अगर हम देखें तो आरंभ बोधक है, ठीक है, अपूर्णता बोधक है, पूर्णता बोधक है, शक्यता बोधक है, इसी रूप में इच्छार्थक है, आज्ञार्थक है, हर प्रकार के अर्थ है। तो पूछ रहे मेरे घर से निकलते ही बरसात होने लगी, तो यहाँ पर क्या होगा, आरंभ बोधक होगा, मतलब कि शुरुआत हो रहा है, ठीक है ना। कहने लगा, जाने लगा, पढ़ने लगा तो शुरुआत हो रही है, पढ़ चुका, जा चुका तो पूर्णता है, पढ़ रहा, जा रहा तो अपूर्णता है, ठीक है ना। जा ना सका तो शक्यता बोधक है, जा पाऊंगा कि नहीं तो इच्छार्थक बोधक है, ठीक है। उसी प्रकार देखा जाए तो सारे अर्थ होते हैं। तो कहने का मतलब जब हम संयुक्त क्रिया को निर्माण करते हैं तो संयुक्त क्रिया में जो मुख्य और सहायक क्रिया है उसके पंद्रह प्रकार के पक्ष होते हैं। इसीलिए तो लिया, दिया, गया, चुका, काया कीजिए, सका, पाया, तो हम बोलते हैं ना आया कीजिए, ठीक है ना। इसी प्रकार जा न पाया, कह न सका, कहने लगा, करने लगा, बोलने लगा, ले लिया, दे दिया, जा चुका, पढ़ रहा, ये सब हमारे लिए सहायक क्रिया के तौर पर प्रयोग होते हैं। तो अर्थ की दृष्टि से पंद्रह प्रकार की सहायक क्रियाओं का प्रभाव होता है, ठीक है। तो अर्थ की दृष्टि से सहायक क्रियाएं पंद्रह प्रकार की होती हैं।
ठीक है, जैसे पूर्णता, अपूर्णता, शक्यता, आरंभ, इच्छार्थक, अभ्यास, अवकाश, आवृत्ति, हर प्रकार के प्रभाव देखने को मिलते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। अपनाना के शब्द क्रिया का कौन सा प्रकार है? क्या ये कृदंत है, क्या नाम धातु है, या संयुक्त क्रिया है, या प्रेरणार्थक? ये भी CG Vyapam में 2022 में पूछा गया प्रश्न है। अब मैंने पहले ही बताया अपनाना यानी कि देखने वाली बात है, तो कृदंत तो है नहीं क्योंकि कृदंत प्रत्यय होता है, संयुक्त क्रिया है नहीं और प्रेरणार्थक भी नहीं है। जब हम किसी संज्ञा, इसी प्रकार सर्वनाम, ठीक है, और इसी प्रकार विशेषण के मूल धातु को लेते हैं और उसे संज्ञा का नाम देते हैं, तो संज्ञा सर्वनाम विशेषण से बनने वाली क्रिया को नाम धातु क्रिया कहते हैं। अगर वो हाथ कहता है और हाथ से बन गया हमारे लिए हथियाना, ठीक है, इसी प्रकार अपना कहता जो सर्वनामिक शब्द है तो इसी अपना से बना है हमारे लिए अपनाना। ठीक है, अगर वो हमारे लिए कहता है एग्जाम्पल में जैसे कि साठ कह रहा है तो साठ से बन जाता है हमारे लिए सठियाना। तो कहने का क्या मतलब हुआ, संज्ञा सर्वनाम विशेषण से बनने वाली क्रिया को नाम धातु क्रिया कहते हैं, और अपना शब्द सर्वनामिक शब्द है जिससे अपनाना बना है तो नाम धातु क्रिया का उदाहरण है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। जिस मूल शब्द में विकार होने से क्रिया बनती है उसे क्या कहते हैं? क्या उसे धातु कहा जाता है, क्या उसे क्रिया कहते हैं, क्या उसे मूल धातु कहते हैं, या यौगिक कहते हैं? CG Vyapam में 2012 में टीईटी के एग्जाम में इसे पूछा गया था। तो क्या कह रहा है कि धातु क्या होती है? किसी भी क्रिया का मूल रूप, किसी भी क्रिया का मूल रूप धातु होती है। कार्य का करना या होना है क्रिया, और किसी भी क्रिया का एक मूल स्वरूप होता है उसे धातु शब्द कहा जाता है, जो अपने मूल रूप में है। जैसे कि पठ धातु कह रहा है, इसी प्रकार वध धातु कह रहा है, ये मूल रूप में है। अब इसी मूल रूप से वध से हमने बोल कह दिया तो हिंदी के अनुसार यह धातु शब्द हो गया। लेकिन अगर उसमें एक विकार उत्पन्न हो जाता है, एक विकार उत्पन्न हो जाता है तो उसे यौगिक क्रिया कहते हैं। तो जिस मूल धातु शब्द में यदि हम मूल धातु शब्द पढ़ कह रहे हैं, मूल धातु शब्द हम कह रहे हैं पढ़, ठीक है, अब हम इसमें कर लगा दें तो यह हमारे लिए एक विकार उत्पन्न करके पढ़कर हो गया। तो मूल धातु शब्द में विकार उत्पन्न होने से यौगिक धातु का निर्माण होता है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन की ओर आते हैं। संज्ञा या विशेषण से बनने वाली क्रिया को कहते हैं, क्या प्रेरणार्थक क्रिया है, सकर्मक क्रिया है, नाम धातु है, या उपयुक्त में से कोई नहीं। CG Vyapam 2019 में पूछा है, अभी मैंने बताया, तो यह है हमारे लिए आपकी डेमोन्स्ट्रेटिव वर्ब या हम इसे नॉमिनेटिव वर्ब के नाम से पुकारते हैं। तो संज्ञा सर्वनाम विशेषण से बनने वाली क्रिया को हम नाम धातु क्रिया कहते हैं। और इस तरह आज मैंने आपको क्रिया विकारी शब्द के बारे में बहुत अच्छे से बताने की कोशिश की है। उम्मीद करती हूँ कि जो मैं समझाना चाहती हूँ एमसीक्यू के माध्यम से आपके टॉपिक जो है वो साथ-साथ कवर होते जा रहे हैं। अगर इसे और बहुत ज्यादा अच्छे से जानना है तो आप इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या इसके आई बटन को क्लिक करेंगे तो वहां एक लिंक मिलेगा, जहां आप जाएंगे तो Competition Community के जो Lecture वीडियो हैं वहां जाकर आप इस टॉपिक को पूरी तरह से कवर कर सकते हैं। और उसके बाद भी अगर कोई डाउट होता है तो हमारी डाउट कम्युनिटी है, वहां आकर आप हमसे प्रश्न जो है वो पूछ सकते हैं और मेरी जिम्मेदारी होगी कि आपके पूछे गए प्रश्नों का मैं जवाब दूं। तो ऐसे ही अगले वीडियो में हम कुछ और नया टॉपिक को कवर करेंगे, तो अगले वीडियो के लिए करना होगा थोड़ा सा इंतजार। तो आज के Lecture वीडियो में आपके विकारी शब्द का चौथा पक्ष कि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, कि संज्ञा नाम है, बदले में आया सर्वनाम, विशेषता बताई विशेषण ने, तो क्या करते हैं वो क्रिया। आज यह विकारी शब्द जो है वो पूरा होता है। तो मेरे साथ यूं ही बने रहने के लिए, आपको पढ़ते रहने के लिए मेरे सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार। Thank you so much, love you and God bless you to all my बच्चा।